SCENT NCERT six से ट्वेल्थ क्लास वीडियो सीरीज में ये है पार्ट थ्री। आप जानते हैं पहले दो पार्ट्स में हम सेवन चैप्टर्स ऑलरेडी खत्म कर चुके हैं। इस वीडियो में हम तीन और चैप्टर डिस्कस करेंगे। जितना मैं हाईलाइट करूंगा उसी के आपको नोट्स बनाने हैं। Highlighted NCERTs as it is मैं हमारे टेलीग्राम चैनल पर डाल दूंगा, लिंक के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां से डाउनलोड करिए, आराम से नोट्स बनाइए और आपकी रिवीजन भी हो जाएगी। आइए स्टार्ट करते हैं। चैप्टर नंबर एट है बॉडी मूवमेंट्स। इसमें सबसे पहले हम पढ़ेंगे ह्यूमन बॉडी के बारे में और इसकी मूवमेंट्स के बारे में। आपने नोटिस किया होगा भी हम अपनी बॉडी वहीं से ही रोटेट कर पाते हैं, बेंड कर पाते हैं, जहां पर हमारी बॉडी के दो पार्ट्स ज्वाइन हो रहे हैं। जैसे कि आप अपनी एल्बो को देखिए, अपने शोल्डर को देखिए, नेक को देखिए, सिर्फ इन्हीं पार्ट से आप अपनी बॉडी को घुमा सकते हैं, बेंड कर सकते हैं। इन पॉइंट्स को बोलते हैं जॉइंट्स। अगर आप अपनी बॉडी को टच करेंगे तो जो हार्ड स्ट्रक्चर होता है उसको बोलते हैं बोन्स, और बोन्स को बेंड नहीं किया जा सकता, बोन्स कैनॉट बी बेंड। तो फिर आप अपनी एल्बो कोहनी को कैसे मोड़ते हैं? आप इसलिए मोड़ पाते हैं क्योंकि आपके शोल्डर से लेके आपके हाथ तक, रिस्ट तक ये एक ही बोन नहीं है, डिफरेंट बोन्स हैं जो कि ज्वाइन हुई हैं एल्बो के पास। इसको समझने के लिए हमें पढ़ने हैं हमारी बॉडी में कौन-कौन से डिफरेंट टाइप ऑफ जॉइंट्स होते हैं। Number one, ball and socket joint. मैं आपको पहले बता देता हूं क्वेश्चंस कैसे आते होते हैं एग्जाम में। क्वेश्चंस आएंगे भाई जैसे आपका एल्बो वाला ज्वाइंट है तो ये कौन सा ज्वाइंट है, चार ऑप्शंस दे देंगे, ball and socket joint, pivotal joint, fixed joint, none of the above. इस तरीके से क्वेश्चन बनेंगे, समझे मेरी बात? इस चीज को ध्यान में रखते हुए चैप्टर समझिए। तो नंबर वन हम पढ़ रहे हैं ball and socket joint. NCERT में एग्जांपल के थ्रू समझाया गया है। मान लीजिए आप एक बाउल, कटोरी के अंदर एक बॉल को डाल देते हैं और उस बॉल में होल करके, छेद करके आप एक पेपर का गोल घुमा के सिलेंडर डाल देते हैं। अब देखिए जो आपने बॉल डाली है वो उस कटोरी के अंदर फ्रीली घूम सकती है चारों तरफ, और इस तरीके से जो सिलेंडर है पेपर का बनाया है आपने कागज का, वो भी इस तरीके से आप उसे गोल गोल घुमा सकते हो। अब समझना बड़ा आसान है। ये जो कटोरी थी ये था आपका शोल्डर, जहां से आपकी बाजू आर्म अटैच हुई हुई है। तो जैसे ये बॉल घूम सकती है चारों तरफ, इसी तरीके से आप अपनी आर्म को भी चारों तरफ घुमा सकते हैं। इसे बॉल एंड सॉकेट जॉइंट इसलिए बोलते हैं क्योंकि the rounded end of the bone fits into the hollow space या फिर कैविटी। जैसे बॉल को हमने कटोरी के अंदर डाल दिया था ना, इसी तरह हमारी जो बोन होती है उसका जो गोल राउंडेड एंड होता है वो हॉलो स्पेस, जैसे कि कटोरी थी, इसी तरीके से हमारे शोल्डर में जो हॉलो स्पेस है वहां पर जाके दूसरी बोन में फिट हो जाता है। और जो ऐसे जॉइंट्स होते हैं they allow movements in all direction. आप अपनी बाजू को घुमा सकते हो ना चारों तरफ, इसी को बोलते हैं बॉल एंड सॉकेट जॉइंट। इसी की दूसरी एग्जांपल भी है, जैसे आपकी ये हिप बोन है और उसमें आपकी ये थाई वाली बोन अटैच है। जब आप लेटे होते हो या योगा वगैरह करते हो तो आप अपनी पूरी लेग को घुमा सकते हो आपकी जो हिप बोन से अटैच्ड है। समझ गए ना? ये दो एग्जांपल्स किसकी थी?
बॉल एंड सॉकेट ज्वाइंट की। नेक्स्ट आता है पाइवटल ज्वाइंट, जहां से आपका नेक आपके हेड के साथ जुड़ा हुआ है उसको बोलते हैं पाइवटल ज्वाइंट। देखिए पाइवटल ज्वाइंट में आप अपने सिर को, हेड को चारों तरफ नहीं घुमा सकते हो, आप आगे कर सकते हो, पीछे कर सकते हो, राइट देख सकते हो और लेफ्ट देख सकते हो, चारों तरफ तो नहीं ना घुमा सकते। जैसे बॉलीवुड मूवी की भूतें होती हैं जिनसे बिल्कुल डर नहीं लगता, वो चारों तरफ अपना सिर घुमा लेती हैं। तो नॉर्मली आप पाइवटल ज्वाइंट से ऐसे नहीं कर सकते, तो याद रखेंगे, मैंने एग्जांपल के थ्रू बताया है। सेम एग्जांपल दी एनसीईआरटी में, आप कैसे मूव कर सकते हो आपके हेड को फॉरवर्ड, बैकवर्ड, राइट और लेफ्ट। तो पाइवटल ज्वाइंट में एक सिलेंड्रिकल बोन रोटेट करती है रिंग के अंदर। नेक्स्ट टाइप आती है हिंज ज्वाइंट। ये बहुत इजी है, जैसे कोई भी गेट है, कोई भी दरवाजा है, जहां से वो दरवाजा जुड़ा होता है वहां पे हिंजेस लगी होती है, हिंज। तो हिंज के कारण दरवाजा क्या हो सकता है, एक साइड से आगे और पीछे, बस इतना ही काम है दरवाजे का। ये बहुत इजी है समझना। दो एग्जांपल्स है। सबसे पहले आप अपनी कोहनी देखिए, कोहनी से आप क्या कर सकते हो, फोल्ड कर सकते हो, दोबारा स्ट्रेट कर सकते हो दरवाजे की तरह, बस आगे पीछे इतना ही कर सकते हो। तो only a back and forth movement. इसी तरीके से आप अपने घुटने के पास दे सकते हैं, नी के पास, तो आप क्या कर सकते हो, बस आपकी जो लोअर लेग है कितनी मूवमेंट कर सकते हो, हिंज की तरह बस बैक एंड फोर्थ उतना ही आप घुमा सकते हो। ऐसे जॉइंट्स को बोलते हैं हिंज जॉइंट्स। नेक्स्ट आते हैं फिक्स्ड जॉइंट्स। अब आपके हेड के अंदर there are some bones in your head that are joined together at some joints, और ये ऐसे जॉइंट्स हैं जहां पर बोन्स मूव ही नहीं होती हैं, bones can not move at these joints, इन्हीं को बोलते हैं फिक्स्ड जॉइंट्स। इसकी एग्जांपल देखिए, जब आप अपना मुंह खोलते हो, when you open your mouth wide, तो हम ये मुंह कैसे खोलते हैं, ध्यान से नोट करिए। जो आपका लोअर जॉ है, नीचे वाला जबड़ा, आप उसको अपने सिर से दूर, हेड से दूर लेके जा रहे हो। किसको? लोअर जॉ, नीचे वाला जबड़ा, ना कि ऊपर वाला जबड़ा। अपर जॉ को नहीं आप मूव कर रहे, ध्यान से नोट करो, खोल के देखो, बस यही तो है। तो ये जो आपका अपर जॉ है, ऊपर वाला जबड़ा है, और आपका सिर है, रेस्ट ऑफ the head है, वो दोनों जुड़े हुए हैं जो कि नहीं मूव हो सकते। क्या बोलते हैं इसको? फिक्स ज्वाइंट। कितना इजी चैप्टर है। और इसी हड्डियों के ढांचे को क्या बोलते हैं? Skeleton. The bones in our body also forms a framework to give a shape to our body. इसको क्या बोलते हैं? स्केलेटन। अक्सर आपने कहां पर देखा, ये एक्सरे में आप देखते हो, एक्सरे इमेज में देखते हो। इसके बाद आता है रिब केज। देखिए टोटल 24 होती हैं ये रिब्स, 12 ईच साइड, 12 इस साइड और 12 इस साइड। ये करती क्या है? ये हमारी चेस्ट बोन को बैक बोन से ज्वाइन कर देती हैं और इस तरह का एक ढांचा बना देती हैं जिसको केज बोलते हैं, रिब केज बोलते हैं। फंक्शन क्या है इसका? Some important internal parts of our body lie protected inside the cage. तो हमारी बॉडी के काफी इंपॉर्टेंट इंटरनल ऑर्गन्स इसके अंदर क्या रहते हैं? प्रोटेक्टेड रहते हैं। इसी तरीके से हमारी बैकबोन होती है, ये फोटो में देख सकते हैं आप। It is made up of many small bones, और जो रिब केज है इन्हीं बोन से आके ज्वाइन करता है। देखिए छोटी छोटी बोन्स की बनी होती है, इसीलिए ही हम आगे को बेंड हो पाते हैं, झुक पाते हैं, अपने पैरों को टच कर पाते हैं। अगर ये एक ही सिंगल बोन की बनी होती तो हम बेंड फिर ना कर पाते। इसी बैकबोन को वर्टिब्रल कॉलम भी बोलते हैं, स्पाइन भी बोलते हैं। तो एग्जाम में कोई भी टर्म आती है आपको कंफ्यूज नहीं होना है। वर्टिब्रल कॉलम या बैकबोन या स्पाइन, तो ये it is made up of 33 vertebra, समझना है आपको। तो ये छोटी-छोटी जो स्मॉल बोन्स है, 33 वर्टिब्रा हैं, ये सीरीज में होते हैं and these are connected by ligaments and intervertebral disc. ये यहाँ एनसीईआरटी में नहीं दे रखा, आपको एक्स्ट्रा बता रहा हूं, हम हायर क्लासेस में पढ़ेंगे तो अब याद रखेंगे इतनी सी बात। इसके बाद आती है पेल्विक बोन्स। ये फोटो में आप देख लीजिए, हमारे स्टमक का जो नीचे वाला पोर्शन होता है हमारी बॉडी का, उसको इनक्लोज करती हैं ये पेल्विक बोन्स। ये वही पार्ट है जहां पर हम बैठते हैं। इसके बाद हमारे स्केल्टन के अंदर ही कुछ ऐसे पार्ट्स होते हैं that are not as hard as bones. Bones जितने हार्ड नहीं होते, उन्होंने बेंड भी किया जा सकता है, तो इनको क्या बोलते हैं? कार्टिलेज। आप सब जानते हैं हमारा जो कान होता है, ईयर होता है, उसका जो अपर पार्ट है जिसको हम बेंड भी कर सकते हैं आराम से, क्या होता है इसमें? कार्टिलेज। तो आपने अच्छे से समझा हमारा स्केल्टन किस किस चीज का बना होता है, बोन्स का, जॉइंट्स का और कार्टिलेज का। अब नेक्स्ट पार्ट है इस चैप्टर में, वो है मसल्स। मसल्स में आपको समझना है two muscles work together to move a bone. Muscles हमेशा पेयर में काम करती हैं, ये बात याद रखेंगे। बड़ी अच्छी एग्जांपल दे रखी है, ये फिगर नंबर ए देखिए। जब आप किसी को अपने बाइसेप्स दिखाते हो, ये जो एल्बो से लेके रिस्ट तक ये जो बोन है उसको आप अपनी तरफ खींचते हो, तो यहां पर देखिए, यहां पर दो मसल्स हैं, एक ऊपर ये जो ब्लैक कलर में शो कर रखी है, एक नीचे। अब होता क्या है, जब आप किसी को इस तरीके से अपने बाइसेप्स दिखाते हो, मतलब कि आप अपनी बोन को मूव कर रहे हो, कैसे मूव होती है ये बोन? ये ऊपर वाली जो मसल है ये कॉन्ट्रैक्ट हो जाती है, इकट्ठी हो जाती है, ठीक है। एट द सेम टाइम ये नीचे वाली मसल क्या है, रिलैक्स हो जाती है। ध्यान से देखिए आप, इसका बिल्कुल ऑपोजिट देखिए, जब आप फिर से अपनी आर्म को खोलते हो तो ये जो नीचे वाली मसल है ये कॉन्ट्रैक्ट हो जाती है, इकट्ठी हो जाती है, जब आप ट्राइसेप्स भी दिखाते हो अपने, और जो ऊपर वाली मसल है ये क्या हो जाती है, रिलैक्स हो जाती है। तो सिंपल सी बात है, किसी भी बोन को मूव करने के लिए जो दो मसल्स हैं वो पेयर में काम करती हैं, ये याद रखेंगे आप। यही यहां पर दे रखा है, muscle work in pair, when one of them contracts the bone is pulled in that direction. जब हमने कॉन्ट्रैक्ट किया उसी साइड में हमारी बोन मूव हो जाती है, और the, the other muscle of the pair relaxes. उस टाइम पे दूसरी मसल क्या कर रही होती है, रिलैक्स। इसका बिल्कुल ऑपोजिट होता है, to move the bone in opposite direction the relaxed muscle contract. जो पहले रिलैक्स थी वो कॉन्ट्रैक्ट हो जाती है, to pull the bone towards its original position. समझ गए ना अच्छे से, और पहले वाली रिलैक्स करती है। तो अगर स्टेटमेंट आती है ये आएगी, muscle can only pull, it can not push. Two muscles have to work together to move a bone, ये मैंने आपको बता दिया। अब क्वेश्चन ये आता है भी ये जो मसल्स हैं, ये बोन्स हैं, क्या और भी बाकी सारे एनिमल्स में ये भी रिक्वायर्ड होती है मूवमेंट्स के लिए, कि कुछ ऐसे एनिमल भी हैं जिनमें बोन्स वगैरह होती ही नहीं है फिर भी उनमें मूवमेंट होती है? ये स्टडी करेंगे हम इस चैप्टर में आगे। इसमें हम सबसे पहले बात करेंगे अर्थवॉर्म की। अब जो अर्थवॉर्म होता है याद रखेंगे it does not have bones, इसमें बोन्स नहीं होती हैं।
आपने देखा है अर्थवॉर्म की बॉडी कैसी होती है? It is made up of rings joined end to end. ये रिंग्स की बनी होती है, तो बोन्स तो होती नहीं है। कैसे मूवमेंट होती है? It has muscles which help to extend and shorten the body. बड़ा इजी है इसको समझना। देखिए जब ये मूव करता है, the earthworm first extends the front part of the body. पहले ये अपना बॉडी का अगले भाग को, फ्रंट पार्ट को एक्सटेंड करता है और पीछे वाले भाग को फिक्स करके रखता है ग्राउंड के साथ, keeping the rear portion fix to the ground. ठीक है, आगे वाला पार्ट मूव हो गया, फिर ये आगे वाले पार्ट को जो आगे बढ़ गया है उसको फिक्स करेगा, then it fixes the front end and releases the rear end, और पीछे वाले पार्ट को मूव करेगा। तो इसी चीज को ये repeating such muscles expansions and contractions the earthworm can move through soil. समझ गए ना आप? तो इसी से मसल के एक्सटेंशन और कॉन्ट्रैक्शन से ये मूव करता है। इसके बिना इसकी बॉडी एक स्लिमी सब्सटेंस को भी सिक्रीट करती है जो इसे हेल्प करता है मूवमेंट में। अब आप पूछेंगे जी अपने बॉडी पार्ट को ये फिक्स कैसे कर लेता है फ्रंट या लास्ट वाले को, तो इसका आंसर भी दे रखा है एनसीईआरटी में। इसकी बॉडी के नीचे, under its body it has a large number of tiny bristles. इसकी बॉडी के नीचे बहुत सारे छोटे-छोटे ब्रिसल्स होते हैं, हेयर लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं जो बाहर उभरे हुए होते हैं। ये वाले ब्रिसल्स इसकी मसल से कनेक्टेड होते हैं और इन्हीं के थ्रू ये ग्राउंड पे ग्रिप बनाता है। इसमें एक चीज और समझेंगे, जिस सॉइल से भी ये मूव कर रहा होता है ना earthworm, it eats its way through the soil, उसको ये खाता रहता है और लगातार इसकी जो बॉडी है वो बाहर फेंकती रहती है, जो अनडाइजेस्टेड पार्ट है, डाइजेस्ट नहीं हो पाता जो पार्ट, जो भी मटेरियल ये खाता है। तो इसकी मूवमेंट से हमारे एग्रीकल्चर को बहुत फायदा होता है, क्योंकि ये जो सॉइल होती है बहुत लूजन अप हो जाती है। आपने सुना होगा वर्मी कंपोस्टिंग भी बोलते हैं हम, जिससे उसकी फर्टिलिटी क्या हो जाती है, इंक्रीज हो जाती है। इंपॉर्टेंट है। इसके बाद नेक्स्ट आता है स्नेल। तो अगर आपने कभी स्नेल को ध्यान से देखा है तो इसके ऊपर ये राउंडेड स्ट्रक्चर होता है जिसको शेल बोलते हैं। ये आउटर स्केलेटन होता है of the snail, but is not made up of bones. ये भी बोन्स का नहीं बना होता है। इसी शेल की एक ओपनिंग में से स्नेल का हेड और एक थिक स्ट्रक्चर निकलता है। ये थिक स्ट्रक्चर को इसके पैर फुट बोलते हैं, जो कि बहुत स्ट्रॉन्ग मसल्स के बने होते हैं और उसी के थ्रू इसकी मूवमेंट होती है। अब नेक्स्ट आता है कॉकरोच। कॉकरोच आप जानते हैं, it walks, climb as well as fly in the air. चलता भी है ये, दीवारों पे क्लाइंब भी कर सकता है और उड़ भी सकता है कॉकरोच। याद रखेंगे they have three pairs of legs, तीन पेयर ऑफ लेग्स होते हैं जो उनकी वॉकिंग में हेल्प करते हैं। तो थ्री पेयर ऑफ लेग्स हो गए। इसके बिना टू पेयर ऑफ विंग्स होते हैं जो कि इसकी ब्रेस्ट से अटैच्ड होते हैं, जो ऑब्वियसली फ्लाई करने में इनकी हेल्प करते हैं। और जब ये फ्लाई करते हैं तो इनकी जो ब्रेस्ट मसल होती है वो विंग्स को मूव करती है, वहीं पंखों को मूव करती है। नेक्स्ट आते हैं बर्ड्स।
आपको पता है बर्ड्स फ्लाई भी कर सकते हैं और वॉक भी कर सकते हैं ग्राउंड पे। बर्ड्स की जो बोन्स होती हैं बहुत ही हल्की होती हैं, हेलो होती हैं, खाली होती हैं। जितने हल्के होंगे फिर ही तो उड़ पाएंगे ना ये। अब यहाँ पे दो पॉइंट इंपॉर्टेंट है। अब जो इसकी हिंड लिम्स वाली बोन्स होती हैं, हिंड लिम्स मतलब पीछे वाली जो लिम्स होती हैं वही हेल्प करती है इसको वॉक करने में एंड पर्चिंग, पर्चिंग मतलब रेस्ट करना। और अगर हम बात करें उड़ने के लिए तो जो इसकी फोर लिम्स होती हैं आगे वाली, वो वाली जो बोनी पार्ट्स होती हैं वही मॉडिफाइड हो जाती हैं एज इट्स विंग्स, याद रखेंगे। नेक्स्ट आती है फिश। फिश के मूवमेंट की जब बात करते हैं तो इनकी बॉडी शेप होती है स्ट्रीमलाइंड। स्ट्रीमलाइंड मतलब इनका जो हेड होता है और टेल होती है आपको पता है वो तो स्मॉलर होते हैं, और जो मिडल पार्ट होता है वो बड़ा होता है and it tapers on the both end. Shape देख रहे हैं ना आप। अब फिश की मूवमेंट आप सबने देखी है, जब ये स्विमिंग करती है तो इसकी मसल्स इस तरीके से बॉडी को मूव करती हैं भी जो फ्रंट पार्ट है, ये देखिए फ्रंट पार्ट एक साइड कर्व होता है और इसका जो बैक पार्ट है टेल वाला वो दूसरी साइड ऑपोजिट साइड में कर्व होता है। तो फिश फॉर्म्स अ कर्व। इसके बिना स्विमिंग में हेल्प करती हैं जो इनकी टेल्स के ऊपर ये फिन्स होती हैं। टेल्स के बिना इनकी बॉडी पर भी फिन्स होती हैं जो बैलेंस बनाने में काम करती हैं और डायरेक्शन सही रखने में काम करती हैं स्विमिंग के दौरान। इस चैप्टर के लास्ट पार्ट में आता है स्नेक, स्नेक की मूवमेंट। तो snake have a long backbone, backbone लंबी होती है and have many thin muscles. आपने देखी है स्नेक की movement, snakes body curves into many loops, बहुत लूप्स में इसकी बॉडी कर्व हो जाती है और हर लूप इसको फॉरवर्ड आगे को पुश करता है। तो इसीलिए स्नेक कभी भी स्ट्रेट लाइन में नहीं मूव करता है, बहुत तेज मूव करता है लेकिन कर्व्स में, लूप्स में। तो ये चैप्टर हो गया खत्म। आप इसकी समरी जरूर देख लीजिए, कई बार समरी से डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाता है। तो bones and cartilage form the skeleton of the body हमने पढ़ लिया है और ये प्रोटेक्ट करती है हमारे इनर ऑर्गन्स को। फिर हमने पढ़ा था भी जो हमारी बोन्स है वो कैसे मूव करती हैं, by the alternate contractions and relaxations of two sets of muscle. याद है ना आपको, दो पेयर ऑफ मसल्स जब कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स करती है हमारी बोन्स मूव होती हैं। अब बर्ड्स के फ्लाई करने के लिए क्या होना चाहिए, strong muscles and light bones. Muscle strong होनी चाहिए और बोन्स लाइट होनी चाहिए, हल्की होनी चाहिए, फिर ही वो फ्लाई कर पाएंगे। फिर हमने फिश पढ़ा था, fish swim by forming loops alternatively. इसी तरह स्नेक्स, स्नेक्स क्या करते हैं, they slither on the ground by looping side wise, और यही लूप मूवमेंट इसको फॉरवर्ड पुश देती है। फिर हमने कॉकरोच पढ़ा था, इसकी जो ब्रेस्ट मसल होती है वहां पर थ्री पेयर ऑफ लेग्स होते हैं and two pair of wings होते हैं जो इसको चलने में और उड़ने में हेल्प करते हैं। और फाइनली अर्थवॉर्म ये मूव करता है alternate extension and contraction of the body by using muscle. एक पार्ट पहले आगे मूव हो जाता है, दूसरा फिक्स हो जाता है और फिर आगे वाला पार्ट फिक्स होता है, पिछला मूव करता है। और ग्रिप कैसे बनती है ग्राउंड पे, टाइनी ब्रिसल्स। और स्नेल्स की तो मस्कुलर फुट होती हैं जो शेल में से बाहर आती हैं, हमने पढ़ लिया था, चैप्टर खत्म। सिक्स क्लास की एनसीईआरटी का चैप्टर नंबर नाइन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, स्पेशली एनवायरमेंट और इकोलॉजी के बड़े क्वेश्चंस बनते हैं इनमें से, तो इसके हम सेपरेट वीडियो बनाएंगे।